हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ आलू पालक की सूखी सब्जी की रेसिपी। बहुत टेस्टी बनके ये तैयार होगा और आप इसे टिफ़िन लंच बॉक्स में दे सकते हैं क्योंकि ये बहुत जल्दी बन जाता है। इसे बनाने में आपको ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं लगने वाला है। तो एक बार देखिएगा वीडियो को लास्ट तक, रेसिपी आपको पसंद आएगी। चलिए हम बनाते हैं आलू पालक की सूखी सब्जी। सबसे पहले गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे, कढ़ाई में डालेंगे तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा तो आधे चम्मच के करीब काला सरसों और आधा चम्मच जीरा डालेंगे। दोनों को थोड़ी देर हम भून लेंगे और इसके बाद इसमें एक चौथाई चम्मच हम हींग डालेंगे। तो यहाँ पे इसे थोड़ी देर भून लिए हैं। एक चौथाई चम्मच हम हींग डाले हैं छोटी चम्मच से। इसे भी थोड़ी देर भून लेंगे और अब इसमें डालेंगे ढेर सारा लहसुन। अगर आप खाते हैं तो ज़रूर डालिएगा चॉप करके। और इसे भी हम थोड़ी देर भून लेंगे। यहाँ पे लहसुन अदरक का पेस्ट नहीं डालिएगा, लहसुन चॉप करके डालिएगा, एक अलग फ्लेवर आता है। और जब लहसुन हल्का सा भुन गया है तो हरी मिर्ची और प्याज हम डाल लिए हैं और साथ में ही हम यहाँ पे आलू डाल लेंगे। आलू को आप साफ करके जैसे भी शेप में चाहे कट कर सकते हैं। प्याज को भी थोड़ा सा मोटा-मोटा ही चॉप कीजिएगा। और अब इसे हम अच्छे से भून लेंगे। प्याज का कलर चेंज हो जाए, ब्राउन हो जाए, तब तक आप इसे भून लीजिए। तब तक आलू भी अच्छे से भुना जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज ब्राउन हो गया है, आलू भी अच्छे से भुना गया है। तो इसमें मसाले ऐड कर लेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हम यहाँ पे धनिया पाउडर, आधा चम्मच तीखा वाला लाल मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं। कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर बिल्कुल ऑप्शनल है, इससे बस बहुत अच्छा कलर आ जाता है। और इसे डाल के हम थोड़ी देर भून लेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पे आप कम कर दीजिएगा और कुछ सेकंड के लिए बस हम इसे भून लिए हैं। अब इसमें हम डाल लेंगे टमाटर। तो दो छोटे साइज के टमाटर है, रफली चॉप करके डाल लेंगे। और इसके साथ ही आप यहाँ पे टेस्ट के अनुसार नमक डाल लीजिए। तो टेस्ट के अनुसार नमक डाल लेते हैं और फिर इसे हम मिक्स कर लेंगे। और अभी यहीं पे हम पालक भी डाल देंगे। तो इसे अच्छे से बस हम मिला लिए हैं नमक को और पालक को अच्छे से साफ करके। आप एकदम महीन चॉप करने की ज़रूरत नहीं है, आप देख सकते हैं कितना मोटा-मोटा चॉप किए। आप जैसे भी चाहे चॉप कर सकते हैं। पालक डाल के इसे थोड़ी देर के लिए कवर कर दीजिए ताकि पालक थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तो चलाने में आसानी होगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो मिनट हम कवर कर दिए थे और पालक बहुत जल्दी गल जाता है, बहुत हद तक सॉफ्ट हो गया है। इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे और फिर से कवर कर देंगे और तब तक पका लीजिए जब तक आलू अच्छे से पक ना जाए।
यहाँ पे आलू 50-60% पक चुका है और थोड़ी देर हम कवर करके और पकाए हैं। इसमें पानी बिल्कुल नहीं डाले हैं। पालक की वजह से आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा इसमें पानी जैसा हो गया है और यहाँ तक आते आते आलू बहुत अच्छे से पक चुका होता है। आप चेक कर लीजिए, अगर आलू नहीं पका है तो फिर से ढक के पका लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं आलू बहुत अच्छे से पक चुका है। तो अब हम इसे कवर नहीं करेंगे, थोड़ी देर खुले में भून लेंगे ताकि ये ड्राई हो जाए। आलू पक चुका है, पालक को पकने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। सब्जी तैयार है। यहाँ पे हल्का सा पानी भी सूख गया है तो गैस को हम बंद कर देंगे और इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर। यहाँ पे हम गैस बंद कर दिए हैं। ढेर सारा कटे हुए धनिया का पत्ता डालेंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर के लिए आप कवर करके छोड़ दीजिए ताकि गरम मसाला और धनिए के पत्ते का फ्लेवर सब्जी में अच्छे से आ जाए। और बस आलू पालक की सूखी सब्जी बनके तैयार है सर्व करने के लिए। हम इसे सर्व कर लेते हैं। बहुत जल्दी बन जाता है, आपको बिल्कुल टाइम नहीं लगने वाला इसे बनाने में और टेस्टी बनता है। एक बार ट्राई कीजिएगा, आप टिफ़िन लंच बॉक्स में भी आप इसे ले जा सकते हैं, किसी के साथ भी खा सकते हैं। आसान रेसिपी, एक बार ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें ज़रूर बता दीजिए ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।